Hello friends, welcome to LawSikho IPR channel. आज की वीडियो के अंदर हम डिटेल्स के अंदर बात करेंगे trademark, patents, copyrights, design registration and other intellectual properties के ऊपर। देखिए, आज की वीडियो ना थोड़ी लंबी होने वाली, लेंथी होने वाली, क्योंकि मैं डिटेल के अंदर आपको एक्सप्लेन करूंगा आईपीआर्स के बारे में। आज से 500 साल पहले देखा जाए तो था लैंड एज। लैंड एज का मतलब क्या था? लैंड एज का मतलब देखो बॉस, बेसिकली ये था कि जो किंग्स थे ना, उनके पास ज़मीन ज़्यादा थी तो वो लोग ज़्यादा अमीर होते थे। मतलब 500 ईयर्स अगर आपके पास gold ज़्यादा है, ज़मीन ज़्यादा है, तो आप रिच हो। फिर आया इंडस्ट्रियल एज। उसके अंदर क्या हुआ, जो कंपनीज अपनी इंडस्ट्री सेटअप कर रही थी, जैसे टाटा, रिलायंस, होंडा, फोर्ड, वो ज़्यादा रिच थे। ज़्यादा इंडस्ट्रीज लगाना, फैक्ट्रीज लगाना, उनसे आउटपुट निकालना, तो वहाँ से बिलियनर्स मिलियनर्स निकल के आ रहे थे। अब आज के टाइम में क्या है, आज का टाइम बिल्कुल चेंज हो चुका है। आज के टाइम में ना अमीर वो आदमी नहीं है जिसके पास ज़्यादा लैंड है या फिर जिसके पास ज़्यादा बड़ी इंडस्ट्री है। अमीर आदमी वो है जिसके पास ज़्यादा आज के टाइम में Intellectual Property है। फेसबुक, अमेजॉन, गूगल, जोमैटो, पेटीएम, क्या है ये सब? Intellectual Property तो है। आज पेटीएम का कोई फिजिकल ऑफिस थोड़ना है, कोई बैंक्स की तरह ऑपरेट थोड़ना करता है पेटीएम। पेटीएम तो एक मोबाइल एप्लीकेशन है, उनके पास डेटा है। अगर और देखा जाए, मैं और आगे बात करूँ आपसे जोमैटो की, जोमैटो का खुद का कोई रेस्टोरेंट थोड़ना है। जोमैटो तो एक ऑनलाइन डिलीवरी ऐप है जहाँ पे रेस्टोरेंट वाला आके लिस्ट हो जाता है, कंज्यूमर आके लिस्ट हो जाता है, और कंज्यूमर जो कि मतलब कस्टमर है वो रेस्टोरेंट से बाय करता है जोमैटो के थ्रू। तो जोमैटो एक्चुअली में देखा जाए तो एक मार्केट प्लेस है ऑनलाइन, फिजिकल एग्जिस्टेंस इनका बिल्कुल भी नहीं है एक रेस्टोरेंट की तरह। तो ऐसे ऐसे करके टाइम्स चेंज होता गया और आज के टाइम में इंटेलेक्चुअल एज, बड़ी बड़ी कंपनीज स्ट्रैटेजीज बना रही है कि कैसे वो ज़्यादा Intellectual Property को एक्वायर कर सकती हैं, उनको अपने नाम पर रजिस्टर करवा सकती है, जिनसे वो तेज़ी से ग्रो कर पाए। उसके लिए वो कॉर्पोरेट अटॉर्नीज, ट्रेडमार्क अटॉर्नीज, इन सबको हायर करते हैं स्ट्रैटेजीज बनाने के लिए, रजिस्ट्रेशन कराने के लिए और एक मोनोपोली बिल्ड करने के लिए। क्योंकि अगर market के अंदर बड़ी कंपनीज आईपीआर्स की मदद से मोनोपोली लेकर नहीं आ पाई तो वो ग्रो नहीं कर पाएंगी, हायर प्रॉफिट्स नहीं कमा पाएंगी। इसलिए वो आज के टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्च कर रही हैं। अब मैं डिटेल्स के अंदर आपको बताऊंगा कि ये Trademarks, patents थोड़ा डिटेल में आज डिस्कस करते हैं कि एक बड़ी जब ब्रांड चालू होती है, कंपनी बनती है, तो इन सब का रूल्स क्या आते हैं। सबसे पहले Trademarks. Trademarks एक ब्रांड का नेम होता है। देखो जितनी बड़ी ब्रांड होगी ना, बड़ी ब्रांड्स क्या करती है, कॉइन नेम को चूज़ करती है। कॉइन नेम क्या होते हैं? कॉइन नेम ऐसे नेम होते हैं जिन नेम का कोई मीनिंग नहीं होता, over the period of time marketing करके इन नेम्स को बिल्ड करा जाता है। जोमैटो, कोडैक, ये कुछ यूनिक नेम है। जोमैटो का मीनिंग क्या है? कोई मीनिंग नहीं है। स्विगी का मीनिंग क्या है? कोई मीनिंग नहीं है। इनका मीनिंग डेवलप करा जाता है, उसको बोलते हैं कॉइन नेम्स। Trademarks के बहुत सारे क्लासेस में इनको फाइल करा जाता है जिससे कॉम्पिटिटर ब्रांड्स के नेम को कॉपी ना कर पाए और कोई भी आम आदमी ब्रांड्स के नेम को यूज़ ना कर पाए।
सेम विथ अमेजॉन। अमेजॉन ने अपने 41 क्लास के अंदर, इंडिया के अंदर ट्रेडमार्क क्लास 41 है for education and entertainment purpose, उसके अंदर ही अमेजॉन ने 80 से ज़्यादा ट्रेडमार्क एप्लीकेशन फाइल कर रखी है। क्यों? जिससे कंपटीशन कभी भी उनके नेम को यूज़ ना कर पाए, उनके किसी भी, भी ब्रांड नेम को यूज़ ना कर पाए। उसके बाद आता है अपना Copyright. Copyright क्या होता है? देखिए, बड़ी ब्रांड्स जब कवर पेज बनाती हैं, कोई अपन फूड का ब्रांड ले लें, रियल जूस ले लें, उनकी एक लेबलिंग होती है, तो वो उसका Copyright फाइल करते हैं, क्योंकि लेबल से भी कई बार कस्टमर पहचानता है, तो वहाँ पे भी ज़रूरत पड़ती है copyrights की। फिर आता है patents. अब patents कहाँ कहाँ पे काम आता है? जब बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती है ना, उनके प्रोसेस बनाए जाते हैं। जैसे मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, अमेजॉन ने एक Patent फाइल करा था जिसके अंदर सिंगल क्लिक चेकआउट, उसके अंदर क्या था, एक बार आपको सिंगल चेक करना है बाय आउट पे, और आप सीधा पे, पेमेंट के पेज पे जाएंगे, ओटीपी डालना है और आप सीधा चेकआउट हो जाएंगे। उसका पूरा प्रोसेस का Patent अमेजॉन के पास था। 2019 के अंदर वो Patent एक्सपायर हो गया, बट 20 साल तक अमेजॉन ने market के अंदर मोनोपोली खेली उस Patent की मदद से। तो देखो, Patent मिलता है प्रोसेस के लिए। अगर कोई बिजनेस में किसी चीज़ का प्रोसेस डेवलप हो सकता है ना, तो वहाँ पे patents मिलेंगे। मशीन के प्रोसेस हो गए, बहुत तरह के प्रोसेस होते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि patents होता है प्रोसेस के लिए। फिर आता है ट्रेड ड्रेस। ये ट्रेड ड्रेस क्या होता है? देखिए, ट्रेड ड्रेस एक थोड़ी अलग चीज़ है, आपको मैं डिटेल में समझाता हूँ। कोई भी एक पैकेजिंग होती है, पार्ले जी का बिस्कुट ले लो। अब पार्ले जी के बिस्कुट में क्या है, ये लड़की आपको दिख रही होगी। अब इस लड़की जो है अभी आंटी जी बन चुकी है, लेकिन आज भी ये लोग आंटी जी को यूज़ नहीं कर रहे हैं, इस लड़की को ही यूज़ कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम इस लड़की से पार्ले जी के बिस्कुट को पहचानते हैं। अगर मैं market में आपको छोड़ दूँ, एक बिस्कुट का पैकेट को कहूँ कि पार्ले जी का बिस्कुट का पैकेट लेकर आना है, उस बिस्कुट के पैकेट में पार्ले जी नहीं भी लिखा होगा ना, फिर भी आप पहचान जाओगे। क्यों? उस पर उस बच्चे की फ़ोटो बनी हुई है। तो इस चीज़ को बोलते हैं ट्रेड ड्रेस। कि क्या ड्रेस, मतलब एक्चुअली क्या ड्रेसिंग सेंस होता है। जैसे एक पॉलिटिशियन है, उसका ड्रेसिंग सेंस कैसा होगा, कुर्ता पजामा, वाइट कुर्ता पजामा, एक बिजनेसमैन है कोट सूट में होगा, तो वो एक माइंड में इंप्रेशन चढ़ जाता है। जैसे इस लड़की से चढ़ा हुआ है पार्ले जी के ऊपर, तो जो इंप्रेशन छूटता है ना माइंड के ऊपर, तो वो होता है ट्रेड ड्रेस। उसके बाद बात करते हैं Trade Secret की। ये क्या होता है, ये कैसे यूज आते हैं। देखिए, patents क्या है, 20 साल तक के लिए राइट्स देते हैं, अच्छी बात है, बट 20 साल बाद क्या होगा, मेरा राइट तो खत्म हो गया, मोनोपोली खत्म हो गई। अब Trade Secret के अंदर क्या होता है, कोई ऐसी चीज़ है जिसका प्रोसेस लीक करे बिना मैं उसको अपने पास रख सकता हूँ, market में सेल आउट कर सकता हूँ, तो वहाँ पे मैं Patent के लिए नहीं जाऊँगा, वहाँ मैं जाऊँगा Trade Secret के लिए। अब ये कौन यूज़ करता है, फूड बिजनेसेस होते हैं इंडिया के अंदर, McDonald's, Domino's, Pizza Hut, Coca Cola. अब मैकडोनल्ड्स क्या करता है, सॉसेस है ना, सेंट्रलाइज प्रोडक्शन करता है, मतलब एक जगह प्रोडक्शन करा, उसका रख दिया Trade Secret, किसी को नहीं पता कि वो सॉसेस कैसे बनती है। पूरे वर्ल्ड में जाके वो सॉसेस को डिस्ट्रीब्यूट करता है अपने फ्रेंचाइजी के ऊपर। फ्रेंचाइज पे जो बंदा है उसको सिर्फ सॉस को लगा के बर्गर के ऊपर पैक करके कस्टमर को सर्व कर देना है।
आप उस सॉस को खा रहे हो, आपको क्या पता कि उसके अंदर क्या डाला है, सॉस को कैसे बनाया गया है, उसको बोलते हैं Trade Secret. ये डोमिनोज भी फॉलो करता है उनके सॉसेस के लिए, ऐसी चीज़ों के लिए जो लोकल नहीं खरीदना, इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर कोई ऐसी चीज़ है जो लोकल खरीदनी पड़ेगी, प्रोड्यूस करनी पड़ेगी, तो उसका Trade Secret नहीं हो सकता। सॉसेस का क्या है, काफ़ी लंबा लाइफ स्पैन होता है, तो यूएस में प्रोडक्शन होता है और इंडिया में आ जाता है। सेम विद कोका कोला। आज कोका कोला का जो फॉर्मूला है ना, सौ साल से भी पुराना है, बट किसी को नहीं पता क्यों, Trade Secret है। अब Trade Secret में फ़ायदा क्या रहता है उनका, वो लोग अमेरिका में बैठे बैठे शीशे के अंदर फॉर्मूला को भर देते हैं और पूरे वर्ल्ड के अंदर उस फॉर्मूला को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, और जिस कंट्री में उनकी फ्रेंचाइज है ना, उसको कहते हैं कि तुम्हें सिर्फ इतनी बड़ी बॉटल में पानी मिलाना है, शक्कर मिलानी है, हमारा फॉर्मूला सिरप मिलाना है और उसको पैक करके सेल आउट कर देना है, काम खत्म। तो ऐसे कोका कोला ने एक्सपेंशन करा पूरी दुनिया भर के अंदर अपना। तो ऐसे बड़ी ब्रांड स्ट्रेटेजीज बनाती है, उनकी मदद से ग्रो होती है, copyrights, patent, Trade Secret, इन सबको यूज़ करती है। फिर आता है जीआई टैग। अब जीआई टैग किस काम आता है, देखिए कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जो स्पेसिफिक लोकेशन पे ही उगाए जाते हैं और वहीं से उनकी शुरुआत होती है, वहाँ पे जीआई टैग दिया जाता है। एंड खास बात आपको बताऊँ, इंडिया के पास इस समय 300 से ज़्यादा जीआई टैग है, वर्ल्ड में नंबर वन है हम जीआई के मामलों में। बासमती राइस इंडिया का ही है और जीआई टैग भी इस समय इंडिया का, अ, बासम-, अ, इंडिया के पास है बासमती राइस का। जो बासमती राइस है ना, सेवन स्टेट्स में उगाया जाता है इंडिया के अंदर। अब वहाँ पे अगर आप उस स्टेट में जाके राइस उगाओगे तो आप उस राइस को बासमती के नाम से सेल आउट कर सकते हो, जैसे कि पंजाब, हरियाणा। बट अगर मैं किसी ऐसे स्टेट में उगाता हूँ जैसे राजस्थान, तो वहाँ पे मैं अपने चावल को बासमती राइस नहीं बोल सकता हूँ। तो जीआई टैग जो होता है ना, वो एक लोकेशन के लिए दिया जाता है, एक स्पेसिफिक प्लेस के लिए। वहीं जो Trademarks होता है वो स्पेसिफिक बिजनेस के लिए दिया जाता है, एक बिजनेस नेम के लिए दिया जाता है। उसके बाद आता है design रजिस्ट्रेशन। अब ये क्या होता है, ये सबसे खास चीज़ है। हर एक चीज़ का design होता है। आप कोई कैमरा ले लो, मोबाइल फ़ोन ले लो, लैपटॉप ले लो, कार ले लो, उनके design राइट्स का भी प्रोटेक्शन होता है। दस साल के लिए design राइट्स का प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन दिया जाता है। उसके बाद अगर ओनर चाहे तो फाइव इयर्स का एक्सटेंशन और ले सकता है गवर्नमेंट फीस जमा करा के। तो टोटल फिफ्टीन इयर्स का प्रोटेक्शन दिया जाता है फॉर design रजिस्ट्रेशन, जिससे किसी का भी जो design के राइट्स हैं, अब design के राइट्स बहुत तरह के होते हैं। एक सूट्स के design हो गए, कैमरे का design हो गया, गाड़ी का design हो गया, कोई लैपटॉप का design हो गया, कंप्यूटर का design हो गया, हर चीज़ का कोई ना कोई design होता है। तो वहाँ पर design रजिस्ट्रेशन भी फाइल करा जा सकता है। सो फ्रेंड्स, ये था total information about trademark, copyright, patents, trade secret, GI और कैसे ब्रांड्स इनको यूज़ करती है मोनोपोली क्रिएट करने में, एक्सपेंशन करने में। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, जिससे मैं जैसी ऐसी वीडियो लेकर आऊँ, इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ, आप लोगों को तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।